Hey guys welcome back to the channel तो आज हम लोग इस बाइक के बारे में रिवीव करेंगे जो कि मेरा खुद का बाइक है पहले बाइक वीडियो में इस बाइक का था उसके बाद अब ये बाइक का रिवीव करूँगा मैं तो यसा कि आप देख रहा है ये बाइक का मैं फूल कॉंपोनेंट दूँगा बॉटम ब्रेकेट फिर इसमें जो जो कंपानी का चीज लगा हुए सब मैं बोलूँगा एक्शली जो बाइक है ये सिफ स्टन्ट राइडिंग का फ्रेम है क्योंकि इसमें जो ये वाला जो फ्रेम साइज है वो 17 इंच है 16 इंच तक है और ये स्टन्ट राइडल लोगों के लिए सबसे सभी बाइक है इसमें जो टायर्स लगे हुए आपको दिख रहे है ये 26 इंटू 2.4 इंच के टायर है जो कि आफ्रोडिंग के टायर्स है जो कि आपको ग्रिप मिलने में बहुत अच्छा है ये हार्टेक्स के टायर्स है हम देख सकते हैं तो उसका बाद अकर चेन का बात किया जाए तो च चेन जो की एमसी का है और इसमें जो आपका हब है वह हिरो स्प्रिंट का हब है हिरो स्प्रिंट का हब उतना अच्छा नहीं होता फिर भी अच्छा है एक बिगिनर के बाइक के लिए उसके बाद अगर इसका फ्रेम का डिजाइन देखिए आप एकदाव स्लंटिंग डिज में इसमें आपको फर्रण में रीजिड फोक मिलता है कि सवीड मिलता अच्छा इसमें अपको टायर जो है बहुत अच्छा है जो ट्यूब है वह हाट्टेक्स के तरफ सही है उसके बाद आगर इसमें ब्रेक की बात किया जायतं तो इसमें वी-रेक्स है नन्मल जो कि शैपो क वी ब्रेक्स है यह बेसिक इंट्री लेवल वी ब्रेक्स है इसका हेंडल बार का बात किया तो यह थोड़ा ट्रायल बाइक और वी एमेश का लूख है इसमें आपको 780 mm का हैंडल बार मिलता है फुल जो कि आपको अफरेट के लिए सबसे अच्छा होता है यह आपको बैठके पूश्चर दिखा दो हमेरा हैंडल का आप देखिएगा कैसा लगा आपको यह देखके तो आपको पसंद आया रहा है यह रिवीव कमेंट करके निचे जरूर बताए सबस्काइब कीज़ा हमें चैनल को ताकि मैंने अभी एक वीडियो डाला है जो कि आप देख सकते वर्ड बाइसेगल का स्पेशल है कि आप मुझे अगर मन के सबस्काइबर कर देंगे इस मैना में तो आपको एक बाइसेगल मिलेगा जो क आपके डियोर गियर्स है जो कि एराउंड ट्विट्टी डू स्पीड है उसमें आपको एर फोक मिलता है और जो कमपनी है वह यूरो बाइक है वह यूरोप का है और वह इंडिया में भी डिलिवर होता है फ्री तो मेरा फ्रेंड ने अभी अभी लेगा बोला तो मैं आपक यह वाला बाइक का रिवीव था और कुछ नहीं है तो साम को राइड होगा हम लोग का चलिए तब मिलते हैं ने इस वीडियो पर तिल देन स्कीप सब्सकाइब कीप एडली तिल देन बाई